तो दोस्तों, मैं आपसे इस वीडियो में Bachelor of Performing Arts course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि Bachelor of Performing Arts course क्या होता है, इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और अंत में मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप Bachelor of Performing Arts का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो आपको कौन सी जॉब मिल सकती है। तो यह सारी बातें आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे Bachelor of Performing Arts course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि what is Bachelor of Performing Arts course, यानी कि Bachelor of Performing Arts course क्या है। तो दोस्तों, इस कोर्स को हम BPA कोर्स भी कहते हैं। BPA का मतलब होता है Bachelor of Performing Arts. यह कोर्स एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है और इस कोर्स को जो स्टूडेंट्स होते हैं वो 12th की क्लास को पास करने के बाद करते हैं। दोस्तों, अगर आपका डांस, म्यूजिक और ड्रामे में इंटरेस्ट है तो यह कोर्स आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट दे सकता है। इस कोर्स के माध्यम से आप जो थिएटर की जो स्किल्स होती हैं वो आप सीख जाओगे। इस कोर्स में आपको फोक म्यूजिक, इंडियन डांसर्स आपको सीखने को मिल जाएंगी। तो बेसिकली यह कोर्स काफ़ी इंटरेस्टिंग है अगर आप म्यूज़िक और डांस के क्षेत्र में इंटरेस्ट रखते हो। तो दोस्तों, अभी मैं आपसे कोर्स ड्यूरेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूं कि यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो यह कोर्स बेसिकली 3 से लेकर 4 वर्ष तक हो सकता है और सेमेस्टर सिस्टम के बेस के ऊपर आपको इस कोर्स को पूरा करवाया जाता है। दोस्तों, अभी मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप BPA का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों, आप कोरियोग्राफर बन सकते हो, इसके अलावा आप थिएटर डायरेक्टर भी बन सकते हो, आप टीचिंग की फील्ड में भी जा सकते हो, आप खुद की एक डांस एकेडमी खोल सकते हो, वहाँ पर आप अच्छे-अच्छे जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको आप डांस के प्रति ट्रेन कर सकते हो। तो यह सब आपकी पर्सनल स्किल और इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। अभी मैं आपसे सब्जेक्ट्स डिस्कस करने वाला हूं कि BPA कोर्स में आपको किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। तो इस कोर्स में आपको raga studies, dance on camera, fundamental study of Hindustani music, elementary study of Hindustani music etcetera subjects आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं।
और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान करवाए जाते हैं, पर यूनिवर्सिटी और कॉलेज के सिलेबस के हिसाब से यह सब्जेक्ट्स डिफरेंट हो सकते हैं। अभी मैं आपसे एलिजिबिलिटी और एडमिशन प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप इस कोर्स में किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आपको 12th की क्लास पास करनी होगी। आप 12th की क्लास किसी भी स्ट्रीम में पास कर सकते हो। 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। जब आपका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर हो जाएगा आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना फिर भी आप किसी प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो। तो यह सिर्फ कॉलेज के ऊपर ही डिपेंड होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BPA course के बारे में आपसे मैंने डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा इस कोर्स के रिगार्डिंग वो क्लियर हो चुका होगा, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।